हेलो, welcome to Shabnam की रेसिपीज़। आज हम बनाएँगे ज़बरदस्ती मटर आलू पुलाव की रेसिपी। इस पुलाव का टेस्ट किसी बिरयानी से कम नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।
तो चलिए देख लेते हैं मटर आलू पुलाव बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। हमने यहाँ पे दो गिलास चावल लिए हैं जो वज़न में लगभग आधा किलो हैं। इन्हें हमने तीन पानी से अच्छे से धोकर पिछले आधे घंटे से पानी में भीगने के लिए छोड़ दिया है।
ढाई सौ ग्राम फ्रेश मटर लेंगे।
तीन मीडियम साइज़ के आलूओं का छिलका निकाल कर इस तरह उनके पतले पतले स्लाइसेस कर लिए हैं। हमने एक बड़े साइज़ के प्याज को लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को हमने इस तरह चॉप कर लिया है। हमने चार से पाँच हरी मिर्चें ली हैं और एक नींबू लिया है। हमने यहाँ पे कुछ अक्के मसाले लिए हैं जो कुछ इस तरह हैं। एक टेबल स्पून जीरा, एक दालचीनी का स्टिक, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, बादियान के दो पत्तियाँ, सात से आठ काली मिरी, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून पुलाव पाउडर, एक टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी, दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। आलू मटर पुलाव को हम कुकर में बनाएँगे। हमने कुकर को मीडियम फ्लेम पे गैस पे रख दिया है। कुकर हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है।
अब हम इसमें चार टेबल स्पून तेल डालेंगे।
तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें खड़े मसालों को डाल देंगे और इन्हें तेल में खुशबू आने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें एक बड़ा कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इसे हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमने दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। प्याज हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमने गैस के फ्लेम को मीडियम रखा है। अब हम इसमें स्लाइस करके रखे हुए आलू डालेंगे और इन्हें हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमने आलूओं को हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें मटर को डाल देंगे। इन्हें भी अच्छे से हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे।
हमने मटर को हाई फ्लेम पे एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्चें डाल देंगे, जो पाँच से छः हैं। इन्हें भी मिला लेंगे। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और हमारे सूखे मसालों को डाल देंगे। दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, दो टीस्पून पुलाव पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। हमने सारे मसालों को लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटरों को डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें भिगोए हुए चावलों को डाल देंगे। पानी के साथ ही हम इसे डाल देंगे। हमने चावलों के हिसाब से ही इसमें पानी डाला था। हमने दो ग्लास चावल लिए हैं, इसलिए हमने साढ़े तीन ग्लास इसमें पानी डाला है। हम इसे कुकर में बना रहे हैं, इसलिए हमने साढ़े तीन ग्लास पानी लिया है। अगर आप इसे कढ़ाई या पतीले में बना रहे हैं तो आप चार ग्लास पानी ले सकते हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। हमने नमक सब्ज़ी में भी नहीं डाला है। सब्ज़ी और चावलों के हिसाब से हम इसमें नमक डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। हमने एक नींबू लिया है। हमने बीजों को निकाल दिया है। अगर आप चटपटा खाना पसंद करते हैं तो और एक आधा नींबू आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें उबाल आने देते हैं। देखिए, चावलों में उबाल आ चुका है। हमने इसे हाई फ्लेम पे तीन मिनट के लिए पका लिया है। चावल 70 टू 80 परसेंट पकने तक हम इसे इसी तरह पका लेंगे। देखिए, चावल जो हैं वो 80 परसेंट तक पक चुके हैं। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और कुकर को ढक देंगे। कुकर को ढकने के बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और एक सीटी आने देंगे। उसके बाद में फ्लेम को बंद कर देंगे और प्रेशर ख़त्म होने तक इंतज़ार करेंगे।
कुकर ठंडा हो चुका है। देखिए, इसका प्रेशर भी अच्छे से निकल चुका है। चलिए अब हम इसे खोलकर देख लेते हैं। देखिए, आलू मटर पुलाव कितना ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। अब हम चम्मच के मदद से इस तरह किनारों से चावलों को हल्के हाथ से हटाएंगे। देखिए, चावल कितने अच्छे से खिले खिले बने हैं।
इस आलू मटर पुलाव का जायका किसी बिरयानी से कम नहीं है। आप इसे पुदीने की चटनी, दही, अचार या पापड़ के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, आपको ये आलू मटर पुलाव की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर रेसिपी पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों और फैमिली में ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं ऐसी ही किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।